लोकसभा चुनाफ दोहजार चुनाफ में अपनी जीत दर्श कराने वाली है लेकिन दूसरी तरह एक और तस्वीर साफ हो गई है वह यह है कि इंडिया अलाइंस में इस तरीके से इस बार एक साथ आकर बीचपी सरकार को चुनावते दी है वह भी कहीं न कहीं असर दिखाता ह नजर आ रहा है क्योंकि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से चुनावी रुजान आय थे वहां पर जिस तरीके से इंडिया अलाइज वह अपनी बड़त दिखाते हुए रुजानों की तरफ से साफ हो रहा है तो यह कहीं न कहीं तजबीर को साफ करते हुए नजर आ रहा है तो उस रत को कहीं न कहीं ब्रेक जरू लगा है वहीं अगर हम इससे पहले के चुनावों के तरफ अगर हम नजर डाले तो हमने देखा कि जब 2019 का चुनाव हुआ था तब भी समाजबादी पार्टी बहुजान समाजबादी और R&D जो था वह एक साथ मिला हुआ था और बात कर दो हुआ है तो तुमाम जो दल है एक साथ आ गए है और बीज़ पी को इस बार उत्र प्रदेश में काफिपड़ी नजर आई है क्योंकि शुरू आति रुजान जो आए तो इसमें देखा गया था कि बीज़ पी को 35 सीटे मिलती हुए नजर आ रहे था तो यहां पर चबाली सीटो पर बाडना नजर आ थी इंदिया कर दो गदर कि इसके लाव हम भात करते हैं जाए हुआ निसमें बीज़ पी के परफ़ोंस की तो इसमें तो इसमें एसे बासर इसे इटो पर अपना इनाम दर्श्ट किया थिए अए ऐसी में से बासरल सीटो नग तीह बात करते हैं वक्रह real, hello, थेजय की आजिय लुच्छ पंकल पत्र के जिए बदा, वक्रोय ऑउष्मान के योजन हो उडेच एजय स्थेकाष Whatsजए हो, वक्रोय जए स्थेटिमाइ Pope 25 ओर भी अधियू एक पाद की नेह ढई भÓू पर भीजेपी को घेरा था क्योंकि जिस तरीके से वामतोर भी एक नजर आते हैं कि नरेंद्र मोदी जो है या पर भीजेपी वाले जो खास मुद्दे हो नहीं उठाते हैं वह उसरे राम नाम पर चुनाग लड रहे हैं और जिस तरीके से एक योजना आए गई थी अगनिवी को टाव लेकर कौंग्र लगातार रिजवार का अगर कोनली सवर्कार सत्ता में थी तो जटनी भी योजन रहे हैं उसको च्छिप कर देगी तो यह कहीं ना कहीं जितनी भी मांइंसेट के लिए ज़ेज और इंड घटमंधन के तरफ से जो उन्होंने अपने बात इक जटने जितने भी चीज़े कहीं तो उसे भारी पड़तों नज़रा है क्योंकि जिस तरीके से जमीनी हकीकत भी आपने इन खबर के चैनल पर आपने देखी होगी कि ग्राउंड रपोर्ट में भी युगा इस वात को नज़रा है कि वो अगनी बीर जो योजना एथे उसे काफी जाद जिस तरीके से किसानों ने महीनों बैट कर डिली में धहर ना दिया पनी मांगिे रखी लिकिन उसके बावजूदी सर्कार के तरफ सुनको लेकर कोई भी एक्शन नहीं लिया गया सर्कार ने उनकी तरफ कोई भी डूख नहीं किया तो अगर कॉंगरिस यावर कह सकते हैं कि लूज के इंडिया एलेस जो राचारी के के निवारण करेंगे। एक भी बात यह एक थे चाहआ है। वह इस बात के चाहए है। इंडिया थाफ भी कवे बहुत। ऑट्रप्रदेश में इस तरकार बंते हुई नजर जरूर आरे हैं। लेकिन कही न कहीं जन्ता के दिमाग पे जिस तरीके से कह रहे थे कि शुरादी दौर में जो नौजमान लड़के हैं जो कि इस बार चुनाव मेगान नोतर इनकी बाते जो हैं कही न कहीं युगाओ के मस्तिष्क बेटी है और यही जो असर है इसका वो अब रुझानों पर दिख रहा है जो कि करीबन करीबन जो नतीजे है उसमें तबदील होता हुआ नजर आ रहा है क्या कुछ कहना है अपका इस बारे में आप हमें अपनी राय कॉमेंट सेक्शन के जरीए सरो बताएएगा